ये भारतीय जनता पार्टी वाले दूसरा धर्म बता रहे हैं, लेकिन जो गरीब है, मजलूम है, पिछड़े हैं, दलित है, जो कमज़ोर वर्ग है, उसके लिए दो ही धर्म की लड़ाई है, एक अमीरी एक गरीबी।
पेपर तक तो ये लीक करवा दे रहे हैं कि नौकरी ना देना पड़े, इनके पास वैकेंसी है ही नहीं है, ये किसी तरीके का इंतजाम चला ही नहीं पाए अभी तक। यह हकीकत है, 80 बनाम 20 की लड़ाई तो है, मगर जो पिछड़ा वर्ग जो है, जो गरीब तबका है, वो 80 है।
चना दे दिया, तेल दे दिया, नमक दे दिया, जो है चावल गेहूं सारा फ्री तो वो भी दे रहे हैं, तो फिर कैसे समझाएंगे?
हमारा निशान साइकिल, हमारा प्रत्याशी साइकिल है। चाहे अखिलेश जी जिसको उतारेंगे, हम सब मिलजुल कर साइकिल के निशान पर प्रचार प्रसार करेंगे। आप ये बता दीजिए, एक परिवार में 1 किलो तेल चला लेगा, अगर 5 आदमी का परिवार हो, क्या वो 1 किलो तेल चला लेगा, खा लेगा एक महीना? गर्मी निकले ना निकले, मगर भर्तियां ज़रूर निकलेगी। और हम लोग उनकी बात से पूरी तरह सहमत हैं। युवा को गर्मी नहीं निकालना है, युवा को रोजगार चाहिए, भर्ती चाहिए। और अखिलेश जी का वादा है, गर्मी निकले ना निकले, हम लोगों को भर्ती चाहिए और युवाओं को भर्ती चाहिए।
और मेरे नेता माननीय akhilesh yadav ने ये ऐलान भी किया है कि समाजवादी पार्टी की सरकार बनते ही हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे।
नमस्कार, आप utkarsh patrika देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ वैभव सिंह। इस समय गोरखपुर ग्रामीण विधानसभा के जाफरा बाजार में हम मौजूद हैं और बातचीत करने के लिए कुछ समाजवादी पार्टी के नेता हैं, कुछ समर्थक हैं। अब समाजवादी लोग हैं तो जाहिर सी बात है समाजवादी पार्टी की ही बात करेंगे, लेकिन फिर भी इनसे हम समझने का प्रयास करेंगे कि क्या कुछ तैयारी है इनके पार्टी की और कैसे आखिर समाजवादी पार्टी गोरखपुर ग्रामीण विधानसभा को जीत रही है या फिर टक्कर दे रही है। क्या नाम है सर?
साहब अंसारी।
साहब अंसारी, कैसा माहौल है आप लोग की पार्टी कितनी मजबूत है ग्रामीण विधानसभा में?
323 गोरखपुर ग्रामीण विधानसभा थे। विजय बहादुर यादव जी को माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी akhilesh yadav जी ने प्रत्याशी बनाया है। और यहाँ चाहे वो पिछड़ा वर्ग हो, चाहे दलित समाज हो, चाहे अल्पसंख्यक वर्ग हो, सभी एकजुट होकर के समाजवादी पार्टी को वोट दे रहे हैं। और वो बदलाव चाहते हैं, इसलिए बदलाव चाह रहे हैं कि आज दो ही धर्म की लड़ाई चल रही है पूरे उत्तर प्रदेश में। ये भारतीय जनता पार्टी वाले दूसरा धर्म बता रहे हैं, लेकिन जो गरीब है, मजलूम है, पिछड़े हैं, दलित है, जो कमज़ोर वर्ग है, उसके लिए दो ही धर्म की लड़ाई है, एक अमीरी एक गरीबी। अमीरी बनाम गरीबी की लड़ाई चल रही है। और जब से भारतीय जनता पार्टी आई है, महंगाई और नौकरी, जो नौजवान लड़के नौकरी करते थे, करोड़ों नौकरी चली गई। महंगाई, आप सिलेंडर देख लीजिए, दाल का हाल देख लीजिए, तेल का हाल देख लीजिए। और मेरे नेता माननीय akhilesh yadav ने ये ऐलान भी किया है कि समाजवादी पार्टी की सरकार बनते ही हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे।
तो फ्री, फ्री की बात कर रहे हैं तो फ्री तो जो है ये जो सरकार है ये भी तो फ्री दी है। आपने तेल, तेल राशन इत्यादि गिनाया तो सरकार भी तो फ्री ही दे रही है।
क्या फ्री?
चना दे दिया, तेल दे दिया, नमक दे दिया, जो है चावल गेहूं सारा फ्री तो वो भी दे रहे हैं, तो फिर कैसे समझाएंगे?
तेल आज कितने लीटर है? तेल कितने लीटर है? गैस सिलेंडर जो 400-600 का था, आज कितने का एक सिलेंडर है?
मतलब महंगाई मुद्दा है, महंगाई।
महंगाई और नौजवानों के लिए नौकरी मुद्दा है। और यही नहीं, हमारे नेता ने ऐलान किया है कि 22 लाख सिर्फ IT, IT sector cell में हम नौकरी देंगे, सिर्फ 22 लाख IT sector में। और यही नहीं, हम लोग पेट भर 10 रुपये का थाली भोजन भी कराएंगे, 2 सिलेंडर सालाना हम निःशुल्क देंगे और 18,000 रुपया मजदूरों के खाते में सालाना हम लोग भेजने का काम समाजवादी पार्टी के लोग करने का काम करेंगे।
अच्छा देखिए, इतनी आपने अपनी उपलब्धियां गिनाई, आपने आपके घोषणा पत्र में जो चीज़ें हैं उसको भी आपने बताया, लेकिन अगर बात करें तो जो टिकट बंटवारा अभी हुआ है, खैर अब तो नामांकन करने का की तिथि खत्म हो गई है, लेकिन जो टिकट बंटवारा हुआ है उसमें हमने बड़ा ही आपके कार्यकर्ताओं में मतभेद देखा। कई ऐसे विधानसभा सीट थे और अगर गोरखपुर के आसपास की ही बात कर लें, वहाँ भी हम कई ऐसे विधानसभा सीट देख सकते हैं जहाँ पे एक बार टिकट फाइनल होता है, फिर कटता है, फिर फाइनल होता है, तो फिर ये कहीं ना कहीं असमंजस की स्थिति को दिखाता है। तो फिर इससे कैसे आप लोग जो है डील करेंगे?
कोई कार्यकर्ताओं में कोई रोष नहीं है। समाजवादी पार्टी के मुखिया माननीय अखिलेश
जा, ज, एक, एक जहाँ पे टिकटों को लेकर थोड़ा सा गड़बड़ झाला हुआ है, जैसे किसी एक प्रत्याशी को दिया गया फिर बदलाव हुआ, वहाँ की मैं स्थिति बात कर रहा हूँ, वहाँ पे थोड़ा गड़बड़ हो रहा है।
माननीय akhilesh yadav जी ने जिसको टिकट दे दिया, जनता उसके साथ है और जनता बदलाव चाहती है, चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी को हना, हटाना और समाजवादी पार्टी की सरकार बनाना, और जनता जिसके साथ रहेगी, कार्यकर्ता और नेता उसके साथ है।
जनता साथ रहेगी। क्या नाम है सर?
इरशाद अहमद।
इरशाद जी युवा हैं, क्या युवा जो है युवाओं को, युवा अब की बार क्या देख के वोट करेगा, युवाओं के क्या मुद्दे होने वाले हैं इस चुनाव में?
युवाओं के मुद्दे सीधे साफ हैं कि रोजगार, रोजगार साफ है।
रोजगार,
इस सरकार ने सिर्फ रोजगार छीना है, रोजगार पैदा नहीं किया। ये दिखा रहे हैं आंकड़ा कि साढ़े चार लाख सरकारी नौकरी दे दी। आप युवाओं को देख लीजिए कितना हर विभाग में हर जहाँ वैकेंसी निकल रही, पेपर तक तो ये लीक करवा दे रहे हैं कि नौकरी ना देना पड़े, इनके पास वैकेंसी है ही नहीं है। ये किसी तरीके का इंतज़ाम चला ही नहीं पाए अभी तक। ना सरकार सरकार में सिर्फ और सिर्फ धर्म के नाम पे राजनीति करें हैं, सिर्फ धर्म के नाम पे। ये 80 बनाम 20 की लड़ाई कर रहे हैं, ये हकीकत है, 80 बनाम 20 की लड़ाई तो है, मगर जो पिछड़ा वर्ग जो है, जो गरीब तबका है, वो 80 है। इस इस हिंदुस्तान में हमारे 80% लोग पिछड़े हैं, उन्हीं की लड़ाई है। अब वो हमारे साथ हैं इस वक्त, समाजवादी पार्टी के साथ हैं,
मतलब अस्सी परसेंट लोग सपा के साथ हैं, बीस भाजपा के।
एकदम एकदम साथ हैं, उन्हीं के कॉल के मुताबिक। और आपने जो कहा था अभी कि तेल और चना और दे दिया गया, आप ये बता दीजिए एक परिवार में एक किलो तेल चला लेगा, अगर पांच आदमी का परिवार हो क्या वो एक किलो तेल चला लेगा, खा लेगा एक महीना?
नहीं, लेकिन जैसे जो लोग पाते हैं, हम लोग जब एक सुन लीजिए सुन लीजिए तो उनसे भी हमारी बात होती है तो कहते हैं भैया उन्हीं को वोट देंगे।
जो लोग पाते हैं तो उनको भरपूर दें।
उत्तर प्रदेश में लगभग पंद्रह करोड़ लोगों को फ्री का, मुफ्त का राशन मिल रहा है, तो फिर अगर देखा जाए तो जिन परिवारों में ये चीज़ें सुविधाएं मिल रही हैं उनके लिए तो थोड़ा सा
ये सुविधा चालू भी तो हमारी सरकार में हुआ। ये आज लॉकडाउन की वजह से केंद्र साथ जो केंद्र दे रही है एक तरह अपना, तो ये चाहती केंद्र पहले भी दे सकती थी, ये इनकी मंशा क्यों अब हुई है जब से लॉकडाउन हुआ? और ये सिर्फ कब तक? मार्च तक, चुनाव जब तक है तब तक। उसके बाद और हमारी सरकार akhilesh yadav जी की सरकार बनी तो अखिलेश जी का घोषणा आ गया, पहले ही से घोषणा पत्र आ गया कि हम पाँच साल निःशुल्क राशन देंगे राज्य की तरफ से।
चुनाव तक की बात कर रहे हैं तो देखिए इस चुनाव में ट्वीट का वार भी देखने को मिल रहा है। योगी जी कहते हैं कि 10 मार्च के बाद गर्मी उतार देंगे। एक तरफ जयंत चौधरी के ऊपर निशाना साधा जाता है पश्चिम में और akhilesh yadav के ऊपर।
माननीय akhilesh yadav जी ने भी कहा है गर्मी उतरे ना उतरे भर्ती जरूर उतरेगी जमीन पे।
अखिलेश जी ने कहा है कि गर्मी ना उतरे लेकिन भर्ती जो है,
अखिलेश जी ने हाँ हाँ गर्मी निकले ना निकले मगर भर्तियां जरूर निकलेगी। और हम लोग उनकी बात से पूरी तरह सहमत हैं। युवा को गर्मी नहीं निकालना है, युवा को रोजगार चाहिए, भर्ती चाहिए। और अखिलेश जी का वादा है गर्मी निकले ना निकले हम लोगों को भर्ती चाहिए और युवाओं को भर्ती चाहिए। हमारा यही मुद्दा है। वो मुद्दे से भटका रहे हैं, गर्मी और लड़ाने की बात कर रहे हैं। हम लोगों को लड़ना नहीं है, हम लोगों को आपस में प्रेम भाव से रहना है और साथ में पेट पर्दा भी चलाना, उसके लिए नौकरी चाहिए जिससे हमारा पेट पर्दा चले।
क्या लग रहा है अखिलेश जी नौकरी देंगे?
जी देंगे।
कैसे देंगे?
तमाम विभागों में जो आउटसोर्सिंग के द्वारा लिया जा रहा है, akhilesh yadav ने कहा आउटसोर्सिंग क्या होता है, ये हम तमाम विभागों में तमाम अभी कार्मिक मंत्रालय का आया था, आरटीआई के द्वारा लोगों ने जानकारी हासिल किया तो पता चला कि उत्तर प्रदेश के अंदर 20 लाख केवल सरकारी पद ऐसे खाली पड़े हैं जिसमें सभी वर्ग के लोग वो शामिल नौकरी कर सकते हैं।
नौकरी कर सकते।
साथ में लगभग संविदा के द्वारा जिनकी उम्र 40-45 पार कर चुकी है, ऐसे भी संविदा कर्मी हैं जिनको पिछली इस सरकार ने कहीं उनकी सुनवाई नहीं की, वो आठ हज़ार दस हज़ार की नौकरी कर रहे हैं, उनके बच्चे पढ़ रहे हैं, आठ दस हज़ार में उनकी पढ़ाई नहीं हो सकती है। akhilesh yadav ने ये कहा कि सबको मैं परमानेंट करूंगा। इसी तरह तमाम शिक्षक भर्ती और सभी भर्तियों को akhilesh yadav ने खोलने का, का काम कहा है। akhilesh yadav जी एक वैज्ञानिक सोच के व्यक्ति हैं, वो पाखंडवाद की तरफ नहीं जाते हैं, वैज्ञानिक सोच के व्यक्ति हैं और उन्होंने कहीं ना कहीं से ये आंकड़े निकाल के विषय विशेषज्ञों से बात करने के बाद ही बा, कोई बात कही है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, समाजवादी पार्टी के चाहे लोहिया जी का समय रहा हो, चाहे
हमारा निशान साइकिल हमारा प्रत्याशी साइकिल है, चाहे अखिलेश जी जिसको उतारेंगे हम सब मिलजुल कर साइकिल के निशान पर प्रचार प्रसार करेंगे। जो भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का निर्णय होगा उस कैंडिडेट के साथ हम चलेंगे और हम ही नहीं हर कोई उनके साथ दो चार पाँच अगर जा रहे हैं तो कोई बड़ी बात नहीं, वोटर हमारे साथ है, साइकिल का निशान वोटर पहचान रहा।
मैंने कहा था कि मैं इंटर पास बच्चियों को आधुनिक पढ़ाई के लिए लैपटॉप दूंगा, तो मैंने दिया। मैंने कहा, मेरी सरकार ने कहा था कि इंटर पास बच्चियों को मैं तीस हज़ार रुपया कन्या विद्या धन दूंगा, दिया। हमारी सरकार ने कहा
आखिर एक मिनट एक मिनट, दिया आपने बताया, वादे पूरे किए, फिर भी जनता जब सत्रह का चुनाव होता है तो भाजपा को जिता देती है। आखिर कहाँ विफलता रह गई और उस भी, उस विफलता को 2022 में कैसे दूर कर देंगे आप लोग?
ऐसा है, ऐसा है कि इस प्रदेश की जो जनता है उसमें पचहत्तर परसेंट बड़ी भोली भाली जनता है और दस परसेंट ऐसे लोग हैं जो नौकरी पेशा हैं, पंद्रह परसेंट ऐसे लोग हैं जो सियासत से मतलब नहीं रखते हैं। इनके बहकावे में चले आए। इन्होंने कहा हम पंद्रह लाख रुपया देंगे, इन्होंने सोचा पंद्रह लाख रुपया मिलेगा, ला वोट दो। इन्होंने कहा कि ये मकान आपका हो जाएगा, ला वोट दो। इसी तरह से उन्होंने बहकावे में चले आए। अब तो जनता की आंख खुल रही है ना। जब साढ़े तीन सौ का सिलेंडर था तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और उनकी महिला मोर्ची सर पे सिलेंडर लेकर झरना प्रदर्शन पे निकल गई थी और आज एक हज़ार रुपये का सिलेंडर हो गया है, कहीं से कोई आवाज़ नहीं उठ रही है। तो इसके लिए तमाम उत्तर प्रदेश की महिलाएं भी गांठ बांध के बैठी हुई हैं कि कब जो है चुनाव की तिथि आए और हम साइकिल वाले चुनाव निशान पर बटन दबाएं। और समाजवादी पार्टी हर समाज के लिए सोचती है, ना कि अमीर और गरीब को बाकी में।
अच्छा अच्छा, भोली भाली जनता पचहत्तर परसेंट है, क्या पता भोली भाली जनता इस बार भी जो है भोली भाली बन जाए और आप लोग के जो है आप लोग के झांसे में ना आ पाए, या फिर
अरे भाई सुनिए, आदमी गड्ढे में एक बार गिरता है,
मतलब अब की बार समझा दें, समझा देंगे।
झांसा तो उनका है, हमारी तो घोषणाएं
दो बार गिरता है, एक बार गिरता है, दो बार गिरता है, तीसरी बार गिरता है, चौथी बार नहीं गिरेगा। एक बार चौदह में दे दिया, सत्रह में दे दिया, उन्नीस में दे दिया, अब उसको आँख खुल गई है, समझ में आ गया है कि ये पाँच किलो जो अनाज दे रहे हैं हमको सौ रुपये का, और एक महीने में एक लीटर जो तेल दे रहे हैं, और एक हज़ार रुपया सिलेंडर में साढ़े छः सौ रुपया ऐसे ही ले ले रहे हैं, उसके तो समझ में आ गया है।
आँख खुल गई है।
और जनता मजा चिखाने के लिए तैयार बैठी हुई है।
अच्छा, अब आपके विधानसभा की बात कर लें, ग्रामीण का क्या माहौल है, किसका पलड़ा भारी है?
देखिए, इसके पहले समाज भारतीय जनता पार्टी के यहाँ विधायक विधायक थे।
विपिन सिंह।
हाँ, अब जो भी नाम रहा हमने कभी देखा ही नहीं तो नाम कैसे जाने, हम नहीं जानते उनको।
क्यों विधायक जी को नहीं जानना है? चर्चा कर रहे हैं, विधायक को नहीं जानना।
323 ग्रामीण विधानसभा से विजय बहादुर चुनाव लड़े थे और चुनाव हारने के बाद बाढ़ में भी इतने इतने पानी में दिखाई दिए, नाले में भी इतने इतने पानी में दिखाई दिए। उस पाँच साल तक वो संघर्ष करते रहे, इसलिए मैं विजय बहादुर यादव को जानता हूँ। और मैं ही नहीं जानता हूँ, 323 ग्रामीण विधानसभा के हर क्षेत्र की आवाम उनको जानती है। यहाँ तक कि 322 शहर विधानसभा के भी लोग जानते हैं कि वाकई विजय बहादुर यादव हैं।
हम इसलिए भी नहीं जानते हैं विपिन सिंह जी को कि हमारे वार्ड में पाँच साल में एक भी रोड विपिन सिंह जी द्वारा नहीं बनाई गई। क्या उनके वोटर नहीं है इस वार्ड में? एक बार भी दौरा नहीं किया गया। इसी वार्ड में दो जगह 500 घर प्रभावित थे जल बाढ़ से, पानी रुका था हफ्ता हफ्ता भर।
क्या क्या क्या
अब माननीय विजय बहादुर यादव जी की जो बात है, आप जाकर देख लीजिए, पाँच साल के कार्यकाल में आपको आज भी उनकी रोड, उनके द्वारा बनाई गई रोड चमचमाती हुई मिलेगी। जाफरा बाजार चौराहे से बड़े काजीपुर, कले काजीपुर चौराहे तक का, कुलदीप पान वाले तक आज भी 11 लाख रुपए की लागत से उनकी रोड बनी थी, वो चमचमाती हुई दिखाई दे रही है। दीवान बाजार चरणलाल चौरा रामदेव स्कूल देते हुए थवई के पुल तक सैंतीस लाख रुपए की लागत से माननीय विजय बहादुर यादव जी ने सड़क बनाने का काम किया। ये मेरे वार्ड और मेरी जनता ने देखा। आज एक सड़क आप विपिन सिंह जी की द्वारा दिखा दीजिए या रवि किशन जी द्वारा दिखा दीजिए, इस जाफरा बाजार में क्या उनको वोट नहीं मिला? क्या उनके वोटर नहीं हैं? हम तो ये कह रहे हैं उनके वोटर जहाँ हैं वो अपनी गली अपने वोटरों के जगहों पर बनवा कर दिखा देते हैं। हम जहाँ से वोट पाए हैं वो उनकी गलियाँ कम से कम बनवा दिए होते तो आज पार्षद पे, आज मेयर पे दबाव कम होता। और पार्षद, हर कोई पार्षद को पकड़ता है कि मेरी गली मेरी गली, जो कि हम लोगों की निधि कुछ नहीं है। पार्षद वरीयता के नाम पे 10 लाख, 15 लाख या 20 लाख यही मिलता है। दो साल से एक रुपया पार्षद वरीयता के नाम से हम लोगों को नहीं मिला कोरोना काल में। हम लोग किस तरीके से सड़क बनवाएं, नाली बनवाएं, स्ट्रीट लाइट लगवाएं, पानी की समस्या है। आज दो महीने से जलकल विभाग में ठेकेदारों का हड़ताल चल रहा है, आप जाकर देख लीजिए, जगह जगह पर आपको लीकेज दिखाई दे रहा है। कोई ठेकेदार काम लगाने को तैयार नहीं है, क्योंकि एक साल हो गया उन लोगों की एक रुपए की बिल पास नहीं हुआ है, दो महीना हो गया है वो हड़ताल पे बैठे हैं। हम इसी वार्ड में आपको दिखा देंगे पांच जगह अच्छा अच्छा लीकेज है, जहां से नालियों में भी लीकेज है। अगर जनता मोटर चला रही है तो नाली का पानी उनके घरों में जा रहा है।
अच्छा अच्छा, ठीक ठीक, समझ समझ गए समझ गए। कौन से ऐसे पांच मुद्दे होंगे, पांच ऐसी सबसे ज़रूरतमंद, जो सबसे अधिक ज़रूरत वाली चीज़ें हैं जो आपके विधानसभा में ज़रूरी हैं, उसको लेकर ये चुनाव होने वाला है, जनता उन चीज़ों को देखकर वोट करेगी।
देखिए, माननीय विजय बहादुर यादव जी ने पहले ही घोषणा कर दिया कि ट्रैफिक की समस्या उनके घोषणा पत्र में है। गोरखपुर ग्रामीण की जनता के लिए सौगात उन्होंने किया।
ट्रैफिक की समस्या दूर कर देंगे?
ट्रैफिक समस्या दूर करने के लिए उन्होंने कहा है जो फ्लाईओवर बनेगा हम बनवाएंगे, एक दो तीन जो भी ज़रूरत होगी माननीय akhilesh yadav जी से पैसा लेकर आएंगे और बनवाएंगे। आपको उदाहरण के तौर पे उनकी कथनी और करनी में फ़र्क बता रहे हैं हम, सिर्फ हम आपको बस इतना बता रहे हैं, आप विजय बहादुर यादव जी की देन है, आज सूरजकुंड का फ्लाईओवर आप चल रहे हैं, हम चल रहे हैं।
नहीं नहीं, बस काम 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 गिना दीजिए।
उन्होंने कहा जो भी ज़रूरत होगी उसके लिए मल्टी मल्टीनेशनल आपका पार्किंग बनाएंगे, multi level parking बनाएंगे यहाँ घंटाघर में उनकी घोषणा
Multi level parking, ये एक तो बन चुका है ना, एक तो योगी जी के द्वारा भी बनवाया गया।
योगी जी के द्वारा बना गया। आप जाकर देख लीजिए घंटा घर की क्या स्थिति है। अगर जाम लगता है दो दो घंटा जनता फंसी रह जाती है, तो वहाँ बहुत ज़रूरी है वो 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 जो एकदम बनवाएंगे।
चलिए एक एक एक, एक, एक विजय बहादुर जी भी बनवा देंगे। अच्छा तीन
और जो बनवाए हैं योगी जी, आप जाके देखिए उसकी कंडीशन क्या, गाड़ी नहीं खड़ी हो रही है। ऐसी जगह बनवाने से कोई फ़ायदा नहीं कि हमको कोई वहाँ गाड़ी नहीं खड़ा कर रहा है, उस पर गाड़ी
ये ये तो कहीं ना कहीं जो जनता है, जो चलने वाले उनकी भी जिम्मेदारी, क्या पता विजय जी बनवा दे, वहां भी जनता ना खड़ी करे, सड़क के किनारे कहीं खड़ा कर दे।
लागू किया जाएगा उसको, उसके तरीके से उस पर अमल किया जाएगा, जनता को भी जागरूक करा जाएगा। उस पर जागरूक के लिए हम लोग कैंप चलाएंगे, वहाँ पे महीनों भर कैंप चलेगा कि आपको अब गाड़ी यहीं खड़ा करना है। इस तरीके से जनता से गुजारिश किया जाएगा, निवेदन किया जाएगा। और प्लस बाढ़ की समस्या हम विजय बहादुर यादव जी ने कह दिया है, नए पंपिंग स्टेशनों का स्थापना होगी, पुराने पंपिंग स्टेशन सारे जो भी मरम्मत मांग रहे हैं उसको मरम्मत होगी, और अगर मरम्मत से नहीं काम चलेगा उनको भी रिन्यूअल कर दिया जाएगा, उसकी जगहों पर नए ला दिया जाएगा, और जो बदलेंगे उसके अलावा दो तीन नए सेट हैवी पावर के वहाँ पर स्थापित होगा। ये इससे हमारा जो पानी हफ्ता भर लगा था, इंशाअल्लाह उनकी जो सोच है, अल्लाह कामयाब करे उनको, आ, बहुत राहत मिलेगी। जाफरा बाज़ार और आ, बहुत से एरियो में जहाँ जहाँ पानी लगता वहाँ वहाँ हमारा जाफरा बाज़ार हम इसलिए
जाफरा बाजार है, नरसिंहपुर है, इलाही बाग है।
ठीक है ठीक है, चौथा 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 लंबा हो रहा है काम।
कह रहे हैं। चौथा माननीय विजय बहादुर यादव जी हर तरीके से सड़क, नाली, रोड का प्रस्ताव देकर हर सुविधा पहुंचाएंगे जनता तक, गली गली। चौथा ये भी हो जाएगा। आज आप गलियों की कंडीशन देख लीजिए, सिर्फ मुख्य मार्ग बनवा लेना या अपने आवागमन की सुविधा को अच्छा कर लेना तो ये अच्छी बात नहीं, जनता के हित में।
चलिए आखिरी आखिरी काम जो ज़रूरत के हैं, जिसकी ज़रूरत है इस विधानसभा को, चार तो आपने गिना दिए,
लाइट, स्ट्रीट लाइट की जहाँ जहाँ ज़रूरत है स्ट्रीट लाइट भी नहीं, लाइट, लाइट की बात नहीं होती।
पहले भी आपने बता चुके। चलिए चलिए ठीक ठीक ठीक, मैं समझ गया।
जिस जिन जिन जगहों पर जिन आप सामने देख आप सामने देख सकते हैं, इसी तरीके से बहुत से पोल हमारे वार्ड में खाली हैं।
इन इन
उन सारे पोलों पर माननीय विजय बहादुर यादव यादव जी की तरफ से स्ट्रीट लाइट का इंतजाम करवाया जाएगा।
चलिए पांच काम आपने बताए जिसको लेकर विधानसभा की जनता वोट करेगी, जो आपके नेता के मुख्य काम होने वाले हैं।
तय कर।
क्या नाम है सर?
कृष्णा कुमार दुबे।
कृष्णा कुमार दुबे जी एक और युवा साथी हैं। युवा क्या सोचकर किस पार्टी को वोट देने वाला है 2022 में?
युवा इसलिए सोच के बेरोजगारी जो इस वक्त सबसे ज़्यादा मुद्दा है युवाओं के लिए। माँ बाप क्या बोलता है, घर बेच करके, ज़मीन बेच करके बच्चों की तरक्की के लिए, बच्चों के फ्यूचर के लिए, समाज के लिए, अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, उनका फ्यूचर बनाने के लिए बच्चों को पढ़ा रहे हैं। लेकिन जब नौकरी की बात आ रही है तो वैकेंसी नहीं है। वैकेंसी आ रही है, पेपर लीक हो जा रहा है। इस मुद्दे पे युवा इस बार बहुत आक्रोशित है। पाँच साल पहले यही akhilesh yadav की सरकार थी, इसी पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कहा था कि पेपर लीक हो जाता है, अपने यादव समाज के लोगों को क्या होता है भर्ती करते हैं। इसी मुद्दे पे युवाओं ने उन परिवर्तन किया था। आज हम लोग बहुत नाराज़ हैं, हम लोग बहुत ही आक्रोशित हैं कि ये सरकार भी हम लोग को ठग ली, युवाओं को ठग ली।
क्या आप क्या क्या आप करते हैं?
हम पढ़ाई कर रहे हैं, बीएससी कर चुके हैं हम लोग
कौन सी पढ़ाई, क्या पढ़ाई? बीएससी कर चुके हैं। रोजगार की तलाश है।
जी, रोजगार की तलाश है। और ढाई साल से
उम्मीद उम्मीदें उम्मीदें किससे है? कौन सी सरकार आपको रोजगार दे सकती है? क्योंकि सपा ने भी वादे किए, सपा भी वादे कर रही है, भाजपा भी कर रही है, और कांग्रेस की बात करें तो वो भी रोजगार के वादे कर रही है।
उम्मीदें,
तो किससे आपकी उम्मीदें हैं?
देखिए, समाजवादी पार्टी की सरकार आई थी तो लेखपाल की वैकेंसी आई थी, चकबंदी लेखपाल की वैकेंसी आई थी। उन्होंने एक आयोग का गठन किया था, यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का, सी पर, सी ग्रेड की वैकेंसी आई थी। आज की सरकार में लेखपाल की वैकेंसी आ रही है तो कह रहे हैं कि क्या होता है, ये पास करके आइए, फिर उसके बाद लेखपाल की वैकेंसी भरेंगे। एज खत्म हो,
अभी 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 थोड़ी देर पहले तो आप ही कह रहे हैं कि जो है सपा की सरकार इसीलिए चली गई क्योंकि रोजगार नहीं दिया। एक एक जाति का खेल था कि उन्हीं उसी जाति को रोजगार दिया जाता था, इसलिए भाजपा का जो है सरकार आ गया। अब आप कह रहे हैं कि सपा ने रोजगार दिया था,
सपा ने रोजगार दिया था, लेकिन उस मुताबिक रोजगार नहीं दिया था जिस मुताबिक युवाओं की जरूरत थी, जिसमें पुलिस भर्ती भी हुई थी, पुलिस भर्ती भी हुई थी, उतनी रोजगार नहीं मिली।
जैसी जरूरत थी युवाओं को। अच्छा, मतलब जितनी जरूरत थी उत, उतनी नहीं दी, और वही काम ये भी सरकार कर रही है।
वो सरकार कर ही नहीं रही है, पेपर लीक करा दे रही है, पेपर लीक करा दे रही है।
अच्छा, ये बिल, बिल्कुल नहीं कर रही है।
अब पेपर करवा रही है, फिर उसके बाद अपने लोगों को भेज के हाईकोर्ट में पेपर क्या होता है वो करा दे रही है। चक चकबंदी लेखपाल का और यूपी ट्रिपल सी का क्या होता पेपर हुआ था, पेपर रिजल्ट आया, ज्वाइनिंग भी हो गई, आठ महीने बाद फिर उसके बाद ये होता है कि पेपर निरस्त कर, जो आप लोग की ज्वाइनिंग है उसको निरस्त कर दिया जाता है कि इसमें कुछ भ्रांतियां पाई, पाई गई थी। ये क्या चीज़ है? वैकेंसी देने के बाद, ज्वाइनिंग देने के बाद, आठ महीना सैलरी उठाने के बाद आपने उस चीज़ को निरस्त कर दिया।
क्या नाम है सर?
हाजी शकील अंसारी नाम है, समाजवादी पार्टी का पूर्व महानगर अध्यक्ष हूँ।
पूर्व महानगर अध्यक्ष हैं, सपा के नेता हैं, पूर्व महानगर अध्यक्ष हैं। सवाल कोई भी करूंगा, समाजवादी पार्टी की ही बात करेंगे।
बिल्कुल।
तो क्या कहाँ मजबूत है आपकी पार्टी, यही सवाल पूछ लेते हैं।
हमारी पार्टी
कैसे लड़ेगी भाजपा से? भाजपा के पास सारी सुविधाएं हैं, पार्टी है, कई सारे नेता हैं, कई सारे लीडर हैं, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री योगी जी हैं, और आपके पास सिर्फ एक, एक चेहरा है akhilesh yadav. कैसे टक्कर दे रहे हैं?
समाजवादी पार्टी के पास लाखों करोड़ों कार्यकर्ता हैं जो भारतीय जनता पार्टी के उन सभी नेताओं से लड़ने के लिए हर मुद्दे पर हर मुद्दे पर तैयार हैं। और माननीय akhilesh yadav का जो भी आह्वान होता है, जो भी उनका कहा जाए कार्य को हम लोग जनता के द्वार द्वार तक पहुंचाने का, जनता से मिलने का काम कर रहे हैं और इसी सब बातों से हम उनको हराने का भी कार्य करेंगे।
किन मुद्दों से लड़ाई हो रही है, क्या कुछ मुद्दे हैं?
मुद्दा है बेरोजगारी है, स्वास्थ्य की जो व्यवस्था थी बुरी तरीके से चरमरा गई, खराब हो गई है, ये भी एक मुद्दा होगा। लॉ एंड ऑर्डर बुरी तरीके से फेल है, इस देश प्रदेश में बड़ी बड़ी घटनाएं हुई।
लॉ एंड ऑर्डर की बात करें तो फिर बीजेपी वाले आरोप लगाते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर तो बड़ा बढ़िया कर दिए, सपा आती है तो गुंडों का राज हो जाता है।
बी बीजेपी बीजेपी का काम है आरोप लगाना। आज की देश में स्थिति जो हो गई है, जो चल रहा है इस वक्त, नहीं जो कुछ पा रहे हैं, तो इस तरीके के ज्वलनशील मुद्दे ही ला के उठाते हैं। अभी आज इनके भारतीय जनता पार्टी के एक मंत्री का बयान आया कि हम civil code, common civil code लाएंगे। क्यों लाएंगे? इस देश में लोग आज़ादी नहीं है, आज़ादी है ना, लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी हारती है, जब उसको लग जाता है कि मैं हार रहा हूँ, तो ऐसे ही मुद्दे उखाड़ के जनता के बीच में ला के थोप दिया जाता है, जैसा कि आज की परिस्थिति बना दी गई है इस देश में।
समझा पाएंगे जनता को? जनता तो जो है भाजपा को कहीं ना कहीं पसंद कर रही है, इसलिए हर चुनाव जिता दे रही है। कैसे आप लोग समझा रहे हैं जनता को?
जनता स्वयं समझ चुकी है, हमको समझाना सिर्फ बताना है उनको। समझ चुकी जनता समझ चुकी है कि ये झूठी सरकार है, फरेबी सरकार है।
जनता समझ चुकी।
जितने भी वादे किए थे, चाहे वो पंद्रह लाख हो, चाहे रोजगार देना हो दो करोड़, एक भी वादा बता दीजिए। भारतीय जनता पार्टी से जब भी आप बात करिएगा, उनके पास वही होगा कि हमने शौचालय दिया, हमने गैस सिलेंडर दिया, हमने मुफ्त राशन दिया। मुफ्त राशन कब से दिए ये? दो हज़ार चौदह से इनकी सरकार है। जब आपने जनता को लॉकडाउन लगा के सबको बंद कर दिया, रोजगार ले लिया, हर चीज़ छीन लिया, तो आपने पाँच किलो गेहूं दे दिया। तो उससे क्या हुआ? बाहर निकला मैं, मुझे पाँच हज़ार का चालान काट कर पुलिस ने थमा दिया। फिर मुझे क्या दिया आपने? सारी दुकानें बंद थी, सब कुछ बंद था, उसके बावजूद आपने ना एक रुपये की बिजली की बिल कम किया, ना किसी भी गार्जियन के बच्चे के एक रुपये का आपने फीस। लोग इतना कहते रह गए कि कम से कम स्कूलों को इतना आदेश कर दिया जाए कि वो उतनी फीस लें जो ट्यूशन की फीस होती है, उतनी फीस ले लें। लैब की फीस लिए सरकार पूरी की पूरी फीस लिया गया, जनरेटर की फीस लिया गया। मैं स्वयं अपने बच्चों को जमा करके आता हूँ। इसलिए मैं बता रहा हूँ सरकार ने कोई काम नहीं किया है।
चलिए, बहुत धन्यवाद सर। हम गोरखपुर ग्रामीण विधानसभा में मौजूद थे और कुछ समाजवादी पार्टी के नेता थे, कुछ कार्यकर्ता थे। अब सपा के लोग थे तो जाहिर सी बात है सपा की अच्छाइयों को गिनाएंगे और भाजपा की कमी को दिखाएंगे, सरकार की कमी को दिखाएंगे। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार का कामकाज नहीं ठीक है, बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है। और ग्रामीण विधानसभा की बात करें तो इन्होंने ये भी दावा किया कि एक बार फिर से विजय बहादुर यादव यहाँ से जीत कर चुनाव आ रहे हैं, उनका कामकाज अच्छा है, वो क्या काम करने वाले हैं और पुराने समय में उन्होंने क्या काम किया है ये भी इन समर्थकों ने गिनाया। अब ये देखना महत्वपूर्ण हो जाता है कि क्या गोरखपुर ग्रामीण विधानसभा की जनता और पूरे प्रदेश की जनता, क्या ये जो समाजवादी पार्टी के समर्थक हैं इनकी जो सोच है वो मेल खाती है कि नहीं, और क्या समाजवादी पार्टी की सरकार आती है या फिर फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती है। ऐसी तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें Utkarsh Patrika. धन्यवाद।